पैसे लेकर encounter करने वाली यूपी पुलिस पर आज तक के खुलासे की गूंज संसद तक पहुंची। यूपी के पूर्व सीएम akhilesh yadav ने आज तक से एक्सक्लूसिव बात की और योगी सरकार पर सवाल दागे हैं।
इंडिया टुडे के स्टिंग पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav जी।
ये तुम भी लगाओ यार।
अखिलेश जी, जिस ढंग से जो स्टिंग हुआ है आज तक इंडिया टुडे ने स्टिंग किया है, पुलिस वाले एक्सेप्ट कर रहे हैं कि वो पैसे लेकर के फर्जी encounter करते हैं,
आ, मैंने पहले दिन से कहा है ये encounter करने वाली सरकार है, कानून व्यवस्था नहीं संभाल रही। और जिस प्रदेश में जेल के अंदर हत्या हो जाए, हम जानना चाहते हैं आखिरकार जेल जैसी सुरक्षित जगह पर कैसे हत्या हो रही है। और जितने भी encounter हुए हैं, मैं समझता हूं, मैं आपको बधाई देता हूं, कम से कम वो सच्चाई आपने दिखाई है जो सच्चाई हम लोग बोल रहे थे लगातार। अब सरकार को सामने आना चाहिए आखिरकार ये सरकार में चल क्या रहा था। कम से कम सरकार सच्चाई तो बताए आखिरकार क्या था, ये कौन लोग शामिल हैं जो इस तरह के पैसे लेकर के encounter करा रहे हैं। ऐसा लोकतंत्र में होगा? लोकतंत्र में अगर ऐसा होने लगेगा तो कोई सुरक्षित नहीं बचेगा।
लेकिन बीजेपी का यह कहना है कि हमने कानून व्यवस्था की स्थिति बनी हुई है, जो लोग इन्वॉल्व थे, जो पुलिस वाले कह रहे थे, उनके खिलाफ तुरंत कार्रवाई की है।
आ, एक सूचना नहीं है, आप उत्तर प्रदेश के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक जाएं। एक समय ऐसा आया था कि लगातार encounter सरकार कर रही थी। मैं तो जानना चाहता हूं कि कई रिपोर्टें आई हैं, ह्यूमन राइट कमीशन ने कभी इतना सरकार को नोटिस में नहीं दी होंगी, इतनी नोटिस, इतनी कभी किसी सरकार को नोटिस मिली होगी।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।